भगवान श्री कृष्ण ने जब माता देव की और पिता वसुदेव को कंस के चंगू से चुड़ाने गए तब उनकी उम्र 14 वर्ष थी उनकी माता ने उनसे पूछा कि बेटा तुम तो भगवान हो तो तुम हमें पहले ही कंस के चंगू से चुड़ा सकते थे तनी देर क्यों कर दी तो कृष्ण जी ने कहा माता क्या पिछले जनम में आपने मुझे 14 वर्ष का वनवास नहीं दिया था माता हिरान रही बुलिए क्या कह रहें आप तब क्रिश्ण जी ने बताया कि पिछले जनम में मैं राम था और आप थी माता केकई और आपी ने मुझे 14 वर्ष का वनवास दिया था और कर्म फल से कोई नहीं बच सकता माता इसलिए आपको 14 साल का ये दुख सहना पड़ा तब शरिचकित होते हुए माता ने पूचा तो फिर यशोदा पिछले जनम में कौन थी प्रिशन जी ने बताया वो थी माता कौशलया जो 14 साल तक अपने पुत्र से अलग रही थी उन्होंने उस दुख को सहा था इसलिए इस जनम में 14 साल मैं उनके पास रहा और मेरे साथ रहने का माता और पुत्र के प्रेम का सुख हुने मिला क्याने का मातलब यह है कि कर्म फल से ना उस यूग में कोई बचा था ना आज कोई बचेगा खुद भगवान भी कर्म फल से नहीं बच सकते इसलिए अपने हर एक कर्म को बहुत सोच समझ कर कीजे क्योंकि जिसके भी खिलाफ आप कुछ गलत कर रहे हैं उससे आपकी शत्र